और कुछ चेर से अल्रेडी जो है ना नदी में भी लगवी है यार ये जो नजारे है ना इधर भी पहाड इधर भी पहाड और पूरा एरिया जो है ना फूरा हिल से कवर है यार कुली कतांदी जो ये बोर्ड लगा है यहीं से अपने को नीचे जाना होता है मीनी थाइलेंड के लिए और दूसरा एक और जगा है जिसको बोलते है मीनी थाइलेंड भी बोला जाता है यार भाई और आज भी आज मैं वह दिखाने वाला हूँ आप लोगों के यहां से और टाइम अगर बचा तो यहीं से निकल जाँगा सरे उलसर मंदीर जो टेमपल जो यहां का बहुत ही खमश टेमपल है और भाई मैं रुकाता कहां पर मैं आपको बताने वाला हूँ भाई ये देखो एक अल्टीमेट जगा क्या बोल सकते हैं और इदर कब कुछ सीन ऐसा है मैं एक पूल पर खड़ा हूँ और मैं रुकाता भाई एक हिल टॉप होम इस्टे करके जगा है जहां पर इन्होंने मुझे पनहा दे दी थी भाई अच्छी घासी मतलब मैं अक्शली साम साम को पहु मैं रुका हूँ यार यह हिल टॉप होम इस्टे करके एंड कैफे है और मैंने कैंप लगाया था वहां पर और भाई इतना अच्छा न जा रहा है इधर है पूरा फोरेस्ट उधर भी एक रोड निकली हुई है इधर नदी है दैन इधर रिस्टोरेंट है और कुछ चेर से अल्रेडी जो है ना नदी में भी लगवी है लाइक फिल ओफ वो एक गोवा में यार एक जगा है मैं को याद नहीं आ रहा है लाइक उसी टैप में को जगा है यह देखो मतलब अल्रेडी पानी में पेर डालके आराम से बैठके और चिल कर सकते है भाई और साथ में है कि अगा है तो यह हो मिश्टे है निकलना कहां से वह यह अब रीज है ब्रीज से ऐसे कर गे वो मेन टॉप वहाँ पर पहुचने है वहाँ से कुछ मेरे को something 200-300 मीटर चलना है वहाँ पर आएगा cross over जिसमें मेरे को उपर चलना है इस पहाड़ी की तरफ और उपर पहाड़ी की तरफ something पास्टो से 600 मीटर चलके ही waterfall आजाता है मात्र नियर स्टेश so finally पहुच चुकों भाई जीबी waterfall और जीबी waterfall के front का कुछ निजारा इस टैप से बहुत सारे आपर restaurant वगरा देखने को मिल लेंगे इधर से यार और start में एक बड़ी आसा gate बना के रखा हुआ है अच्छा कासा so चलो चलते हैं अंदर आओ यार यसी थोड़े से आगे बढ़ते हैं न कुछ बीस पंदरा से बीस मीटर first पूल इस टैप से और इसके आगे कम से कम 3-4 पूल से मैसी बने हैं तो like feeling आती है एक adventure की और यही तो मज़े है यार waterfall वाली जगा के finally और उसके बाद एक और जगा यह वाली कल मैं आया था न तो यहां पर बहुत सारे लोग फोटो कीचवा रहते हैं actually like this photo place लिखा भी आ रहा है और बहुत अच्छी जगा है मैं भी I will try कि यह कैसे करते है फोटो क्लिक और selfie point से आगे बढ़ते हैं तो मैं भी यहां से कुछ पढ़ता है और 100 मिटर के डिश्टेंस पे भाई यह थर्ड पूल इसके बाद waterfall और सबसे बड़ी बात यार यह जो नजारे हैं इधर भी पहाड इधर भी पहाड और पूरा एरिया जो है पूरा हिल से कवर है यार और साइड से यह नजारे कितने खुबसूरत लग रहे हैं बदा भी नहीं सकता हूं यार बस दिखा सकता हूं और फाइनली हमारा यह लाश्ट पूल और फाइनली वह स्पॉट है waterfall वाला जो वेरी सस्पेंस लेकिन वेरी ब्यूटिफुल भी है भाई और फाइनली भाई कुछ ऐसा नजारा और फाइनली पहुच चुके है waterfall के मेन डिश्टिनेशन पर भाई और यहां से कुछ नजारा ऐसा बनता है और सम्थिंग यह होगा कुछ चालिस से पचास फुट जिसका नजारा कुछ ऐसा है और आल्रेड़ी एक अच्छा खासा टूरिश्ट प्लेस है और नाम तो फैमसी है जी जी वाटर फॉल बड़ा रिटिमेट है यार तो चलो यहां से बढ़के अब आगे कुछ सा मीमी ठाइलेंड के लिए थोड़े आगे चलने के बादना कुछ नजारे ऐसे भी देखने को मिल रहा देगो वाव यार और अभी में भी कुछ दो सो से तीन चार सो मीटर और रहे गया है सो भाई कुछ फूल से अराउंड चार सो से पासो मीटर वाकिंग है डिस्टेंस और इदर से आना होता है जैसी इदर से आते तो पहला बोड मिलता है कुली कतांदी जो यह बोड लगा है यही से अपने को नीचे जाना होता है मिनी थाइलेंड के लिए यहां से कुछ ट्रैक है मेभी दो तीन सो मीटर है से कुछ रहेगा सम्थिंग सो इन जंगलों को और पेड़ों को बीस से होकर अपने को पहुचन है बाई मिनी थाइलेंड अच्छले अभी अच्छल प्लेस अभी नहीं है और में भी यहां पर जैसी यहां से ट्रैकिंग करते हुए उतरते हैं तो यह कुछ एक दो दुकाने होती है और लाइक एक नदी है जो बहुत ही खुबसूरत चेवाज़ है और नेच्रल पानी आ रहा मिनरल से भी कहीं बहत कि यहां से कुछ बता रहे कि 5-7 मिनट का और ट्रैकिंग रह गया है तो देखते हैं और क्या इस पेसल मिलता है बताते है आप लोगों को सुच चलो साथ में हो लो कि यह जगा दिखी नहाने लाया एक कूंड टाइप में बना हुआ आराम से जाके नहा सकते विंदास तरीक कि यह जगा है लोग जा रहे हैं सो देखते हैं क्या है वह आगे तो यह है वह जगा जिसके कारण मीनी थाइलेंड का फड़ा सब फिलाता है यह दो पत्थर जो एक इधर है दूसरा इधर है और अधर कुछ पानी है बड़ी असा जो थोड़ा सा लगता है कि या थाइलेंड वाला फिल देता है बाई और बाकी तो कुछ नहीं थोड़ी सी ट्रेकिंग है और कुछ नहीं सामने का बेकराउंड दिखाया कैसा है मैंने दो पत्थर आपस में मिले वह दन दूसरा जो और इदर निकल दाता है बट मुझे नहीं लगता मेरी लिए प्लेस है तो मुझे लगता है यह मेरी अंसीन प्लेस की लिश्ट में आएगा इसमें भाई मेरी लिए नहीं है विकाज आयम इंट्रेस्टेड ओनली फॉर पीस्फूल प्लेस और हैंड ट्रेकिंग सो चलते हैं बाई कोई ऐसी जगह ट्रेकिंग हो यार फन हो अकेले हो शांत प्लेस हो मजादा है ऐसी जगह सो चलते हैं यार